तो स्टूडेंट, जैसे कि आप जानते हैं कि जो ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट हैं उनके एग्ज़ाम जो है मार्च में होने वाले थे, जो कि पोस्टपोन्ड हो गए। लेकिन आप स्टूडेंट परेशान हैं अपनी नई डेट शीट को लेके, उनको पता नहीं चल रहा कि कब एग्ज़ाम होंगे होंगे या नहीं होंगे। तो ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट तैयार हो जाइए, बी रेडी, अपने एग्ज़ाम की तैयारी कर लीजिए, क्योंकि बहुत ही जल्दी आपके एग्ज़ाम की नई डेट शीट आने वाली है। तो स्टूडेंट, जैसे कि हम सब जानते ही हैं कि टेंथ एंड ट्वेल्थ के जो स्टूडेंट हैं दिल्ली, उनके एग्ज़ाम मार्च में होते हैं रेगुलरली, लेकिन इस बार कोविड की वजह से एग्ज़ाम जो है डिले हो गए थे। और अब जैसे आप जानते हैं टेंथ क्लास के जो एग्ज़ाम है वो तो ऑलरेडी कैंसिल हो चुके हैं, लेकिन ट्वेल्थ क्लास के एग्ज़ाम जो है वो पोस्टपोन्ड हुए हैं। अभी ये पक्का नहीं है क्योंकि मार्च अप्रैल में जो एग्ज़ाम होने वाले थे तब कोरोना के केसेस बहुत ज़्यादा आ गए थे, खासकर दिल्ली में लगभग पच्चीस से तीस हज़ार केस आ रहे थे। लेकिन चार हफ्ते के लॉकडाउन के बाद अब केसों की संख्या चार से पाँच हज़ार हो गई है। तो उम्मीद है कि मई के लास्ट तक आते आते दिल्ली में कोरोना पे लगभग पूरी तरह से नियंत्रण हो जाएगा। और दूसरा है कि वैक्सीनेशन हो रहा है बड़े स्केल पे, तो वैक्सीनेशन के कारण भी कोरोना के केसेस जो हैं बहुत कम हो जाएंगे। तो ट्वेल्थ क्लास के जो स्टूडेंट हैं उनके लिए अच्छी खबर ये है कि आपके एग्ज़ाम जून के लास्ट वीक में होने की पूरी संभावना है, यानी कि जो लूज जून का लास्ट वीक आएगा उसमें आपके एग्ज़ाम की डेट शीट होगी आएगी और आपको पंद्रह दिन पहले ही इन्फॉर्म किया जा सकता है। तो स्टूडेंट तैयार हो जाइए, आपके पास लगभग एक महीने का समय है, तो इसको आप पॉजिटिव वे में लीजिए। अभी आपको स्कूल भी नहीं जाना है, कोई होमवर्क भी नहीं है और आप घर में हैं क्योंकि लॉकडाउन लगा हुआ है, तो आपके पास बेस्ट ऑप्शन है। अच्छे से अपनी पढ़ाई की तैयारी कीजिए। और एग्ज़ाम कब होंगे, कैसे होंगे, डेट शीट पर नज़र मत रखिए, आप एग्ज़ाम की तैयारी कीजिए क्योंकि आप ये जानते हैं कि एग्ज़ाम होने ही हैं, तो आप सिर्फ और सिर्फ एग्ज़ाम की तैयारी कीजिए। तो स्टूडेंट आज से ही पढ़ाई तैयार कर दीजिए क्योंकि आप जानते हैं आपका अच्छा फ्यूचर ट्वेल्थ क्लास के अच्छे मार्क्स पर डिपेंड करता है। तो चलिए पढ़ाई के लिए कमर कस लीजिए। Best of luck.